नमस्कार, मैं हूं शिवांगी और आप देख रहे हैं News10India. आज इस वीडियो में जानेंगे अमेरिका में खालिस्तान समर्थकों ने महात्मा गांधी की मूर्ति पर लपेटा झंडा, भारत ने की सख्त कार्रवाई की मांग। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। कई देशों में 26 जनवरी को खालिस्तान समर्थकों की रैली में गांधी जी के अपमान का मामला तुर पकड़ रहा है, जिसके चलते इस मामले में भारत ने कड़ा रुख अपनाते हुए उन देशों से खालिस्तानियों समर्थकों पर कार्रवाई करने की मांग की है। बता दें कि विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है कि हाल ही में ऐसी घटनाएं सामने आई है जहां कट्टरपंथी तत्वों ने विदेशों में राजनयिक परिसरों में तोड़फोड़ करने की कोशिश की और वाशिंगटन डीसी में गांधी प्रतिमा को अपवित्र करने का प्रयास किया गया। साथ ही उन्होंने कहा कि हमने संबंधित मेजबान सरकारों के साथ इस मुद्दे को उठाया है और कार्रवाई का आह्वान किया है। बता दें कि 26 जनवरी को खालिस्तान समर्थकों ने कई देशों में रैली निकाली थी। वहीं लंदन में भारतीय उच्चायोग के बाहर भारत के संविधान और ध्वज की एक प्रति भी जलाई गई और अमेरिका के वॉशिंगटन में खालिस्तानियों ने महात्मा गांधी की मूर्ति पर अपना झंडा लगा दिया। विदेश मंत्रालय के मुताबिक लंदन के अलावा कनाडा, अमेरिका के वॉशिंगटन, इटली के मिलान में इसी तरह की घटनाएं सामने आई है। विदेश मंत्रालय ने बताया है कि खालिस्तानियों की इस हरकतों पर भारत की पैनी नजर बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक एक दिन पहले खालिस्तानी आतंकी संगठन सिख फॉर जस्टिस ने सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील महेश जेठमलानी को धमकी भरे कॉल किए। सिख फॉर जस्टिस के संस्थापक गुरपतवंत सिंह पन्नू ने धमकी देते हुए कहा है कि सुप्रीम कोर्ट में खालिस्तानी झंडा फहराया जाएगा। उसने कहा कि जेठमलानी, तुम देखोगे कि हम इस देश की शीर्ष अदालत में जाएंगे और हम सुप्रीम कोर्ट में झंडा फहराएंगे। बता दें कि ऐसी ही एक घटना भारत में नए कृषि कानूनों के विरोध के दौरान भी हुई थी। अमेरिका में भारतीय दूतावास के बाहर स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा का अपमान किया गया था। ग्रेट वॉशिंगटन डीसी, मैरीलैंड और वर्जीनिया के अलावा New York, New Jersey, Pennsylvania, Indiana, Ohio और नॉर्थ कैरोलिना में आए खालिस्तान समर्थकों ने ये हरकतें की थी और इस दौरान कुछ लोगों ने हाथों में कृपाण लेकर महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पोस्टर चिपका दिया था।
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर वीडियो सबसे पहले देख पाएं। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।